हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम है अभिषेक वर्मा और स्वागत है आपका हमारे चैनल Study Class पे। तो स्टूडेंट्स, आज हम इस वीडियो लेक्चर में बात करेंगे अधिगम के अर्थ की, यानी कि सीखना किसे कहते हैं उसकी बात हम करने वाले हैं। तो आज का वीडियो लेक्चर बहुत इंपॉर्टेंट है। ये प्रश्न mp deled में कितने ही बार पूछा जा चुका है। जी हाँ, mp deled का ये मोस्ट फेवरेट टॉपिक है। साथ ही साथ रीट, एमपीटीटी, भाई इन सब जगहों पर ये सवाल पूछा ही जाता है। जी हाँ, सीटेट में भी, इन सभी जगहों पर, तो सभी परीक्षाओं में आने वाला बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो चलिए इस प्रश्न को जानते हैं और बात करते हैं कि यह प्रश्न अधिगम का अर्थ होता क्या है। तो अधिगम का अगर बोला जाए अर्थ तो सीधे वो होता है सीखना। जी हाँ, अधिगम का अर्थ क्या होता है? सीखना। तो इस वीडियो लेक्चर में हम बात करेंगे अधिगम की। तो वीडियो शुरू करने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट कि यदि आप अब चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑल पर रखना ना भूलें। जी हाँ, हम बात करेंगे हमारे इस विषय की जिसका नाम है संज्ञान अधिगम और बाल विकास। इसके प्रश्न अधिगम का अर्थ सीखेंगे। तो सीखना किसे कहते हैं? सीखना यानी कि अधिगम भी कहा जाता है। अगर आपसे सीखने की परिभाषा पूछे या अधिगम की परिभाषा पूछे तो आप एक ही लगाएंगे टिक, क्या होगा? अधिगम। जी हाँ, तो अधिगम के बारे में सबसे फेमस अगर किसी व्यक्ति की बात की जाए जिन्होंने इसके बारे में परिभाषा दी है तो वो है वुडवर्थ। वुडवर्थ के अनुसार अधिगम क्या है? सीखना विकास की प्रक्रिया है, वुडवर्थ ने कहा है। ये कई बार वस्तुनिष्ठ में पूछता है कि सीखना जो है वह विकास की प्रक्रिया है। सीखना जो है विकास की प्रक्रिया है। यह किसने कहा है? तो ये कहा है वुडवर्थ ने। वुडवर्थ जो है बहुत ही मशहूर हैं। वुडवर्थ जो भाषा वैज्ञानिक हैं, ये बहुत ही महत्वपूर्ण एक व्यक्ति हैं जिन्होंने परिभाषा दी है अधिगम की। जी हाँ, अधिगम की परिभाषा किसने दी है? वुडवर्थ ने। तो वुडवर्थ के अनुसार जो है, वुडवर्थ के अनुसार सीखना जो है वो क्या है? एक विकास की प्रक्रिया है। सीखना जो है वो विकास की प्रक्रिया है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और जानते हैं सीखना को विस्तार से, बहुत ही महत्वपूर्ण। ये प्रश्न जो है तीन अंकों के लिए पूछ देता है। कई बार ये प्रश्न तीन अंकों के लिए पूछता है। जी हाँ, तीन से लेकर दो अंकों तक बार बार पूछते रहता है। तो चलिए बात करते हैं सीखना किसे कहते हैं। तो बहुत ही अच्छी परिभाषा की, सीखने की अच्छी परिभाषा जो है आपके सामने रखते हैं और देखते हैं कौन सी वो परिभाषा होगी। तो इस परिभाषा जो है सीखने की सबसे महत्वपूर्ण कि भाई किसी स्थिति के प्रति, किसे कहेंगे? किसी स्थिति के प्रति, किसी स्थिति के प्रति, बहुत ही ध्यान से सुनिए, किसी स्थिति के प्रति एक सक्रिय प्रक्रिया। जी हाँ, किसी स्थिति के प्रति एक सक्रिय प्रतिक्रिया को, सक्रिय प्रतिक्रिया, किसी स्थिति के प्रति एक सक्रिय प्रतिक्रिया को ही क्या कहा जाएगा? सीखना कहा जाएगा। याद रखिए, सीखने की परिभाषा जो है सीखना या फिर अधिगम, जी हाँ, सीखना या फिर अधिगम, इसकी परिभाषा बहुत ही सरल है। सीखना और अधिगम की एक ही परिभाषा क्या है? किसी स्थिति के प्रति एक सक्रिय प्रतिक्रिया को ही क्या कहा जाएगा? सीखना या फिर अधिगम कहा जाएगा। अब क्या होता है इसके फलस्वरूप, जी हाँ, इस सीखना अधिगम के फलस्वरूप क्या होता है? व्यक्ति के व्यवहार में परिवर्तन होते हैं। जी हाँ, व्यक्ति के व्यवहार में, व्यवहार में परिवर्तन होते, व्यवहार में परिवर्तन होते हैं। जी हाँ, व्यक्ति के व्यवहारिक परिवर्तन को देखने मिलता है, व्यक्ति के व्यवहार में परिवर्तन होते हैं, इस बात को ध्यान रखिए। व्यक्ति के व्यवहार में परिवर्तन होता है अगर सीखते हैं तो। और प्रत्येक क्रिया जो है बालक को अनुभव देती है। तो जी हाँ, सीखना जो है वो कैसे होगा? अनुभव से ही होगा। जी हाँ, अनुभव से ही सीखते हैं, यानी किसी चीज़ को करने के बाद, चाहे वो गलत हो या सही हो, लेकिन अनुभव के पश्चात ही हमें क्या मिलता है भाई? सीखने मिलता है। तो इस बात को ध्यान रखिए कि सीखना जो होगा अनुभव से होगा और अनुभव भी सीखने से ही आएगा। तो इस बात को ध्यान में रखिए, ये सीखने की परिभाषा है। और यह जो है इससे बहुत ही संक्षेप में अगर कहूं मैं, इस पूरे इसका सार अगर कहूं तो संक्षेप में क्या लिखेंगे हम? तो संक्षेप में होगा सीखना जो होता है वह अनुभव द्वारा, सीखना या फिर अधिगम, सीखना या फिर अधिगम अनुभव द्वारा, जी हाँ, सीखना एवं व्यवहार जो है वो अनुभव द्वारा व्यवहार में द्वारा व्यवहार में शामिल होता है। जी हाँ, सीखना जो है अनुभव द्वारा व्यवहार में शामिल किया जाता है, या सीखना जो है व्यवहार में परिवर्तन है। तो बहुत ही सार है, बहुत अच्छी परिभाषा ये है कि सीखना क्या है, सीखना अनुभव द्वारा व्यवहार में परिवर्तन है। तो बहुत ही सरल परिभाषा सीखने की, अधिगम की। तो ये परिभाषा जो होती है अक्सर 3 से 4 नंबर की पूछी जाती है। जी हाँ, अधिगम ये जो परिभाषा है अक्सर 3 से 4 नंबरों की पूछी जाती है। तो ये 3 अंक या 2 अंक या फिर 4 अंक हासिल करने का बहुत बढ़िया तरीका है। जी हाँ, ये mp deled या फिर mp deled या सीटेट में पूछा जाता है। ऐसे ही और महत्वपूर्ण प्रश्नों के लिए आप हमारी प्लेलिस्ट चेक करें और भी वीडियोस देखें, और ऐसी कोई वीडियो मिस नहीं करना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर जरूर रखें। साथ ही साथ डिस्क्रिप्शन में दिए गए टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑल पर जरूर रखें। तो चलिए मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए देखते रहे आप हमारा चैनल Study Class.